हाय गाइस, मेरा नाम है शुभम और आज हम बात करने वाले हैं आईफोन के बारे में। एप्पल के पुराने और सस्ते आईफोन इंडिया में ज़्यादा नहीं बिक रहे क्योंकि इसी प्राइस रेंज में आपको Xiaomi, Samsung और Realme के बढ़िया स्मार्टफोन मिल जाते हैं। अब एप्पल ने इंडिया में अपने चार आईफोन डिसकंटिन्यू कर दिए हैं, जो है iPhone SE, iPhone 6, iPhone 6 Plus और iPhone 6s Plus। अब जो सबसे सस्ता आईफोन जो आप खरीद सकते हैं वो है iPhone 6s, जो अभी अमेज़न पर तेईस हज़ार रुपये का मिल रहा है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि एप्पल कुछ महीनों बाद iPhone 6s भी बंद कर देगा और फिर आईफोन 7 ही एंट्री लेवल आईफोन होगा। अब एप्पल अपने प्रीमियम आईफोन टेन are या iPhone 11 जैसे फ़ोन्स पर ज़्यादा फोकस कर रहा है और धीरे धीरे मेड इन इंडिया की वजह से आईफोन की कीमत कम होती जाएगी। जब से आईफोन टेन are की कीमत कम हुई है तब से एप्पल की सेल्स में इंप्रूवमेंट हुई है और अब एप्पल कोशिश कर रहा है कि लोग उनके प्रीमियम और लेटेस्ट आईफोन खरीदे, इसलिए भारत में एप्पल ने अपने पुराने सारे आईफोन बंद कर दिए हैं। अब आईफोन की सेल्स बढ़ाने के लिए एप्पल ऑफर्स दे रहा है इंडियन कस्टमर्स को, जैसे बायबैक ऑफर या फिर कैशबैक ऑफर। अब एप्पल इंडिया में अपनी पकड़ बनाने की कोशिश कर रहा है। पहले मेड इन इंडिया आईफोन्स और अब iOS 13 में भी इंडियंस के लिए फीचर्स डाले, जैसे अब एप्पल मैप्स इंडिया में भी काम करता है। कारप्ले को मिल गया गूगल मैप्स, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है, और सीरी जो आईफोन में वॉइस असिस्टेंट है वो अब इंडियन इंग्लिश समझती है और बोल भी सकती है। इसी के साथ साथ अब हिंदी भाषा को भी iOS 13 के साथ इंटीग्रेट किया गया है। अब iOS 13 में आपको 22 इंडियन लैंग्वेजेस मिलती है, जैसे तमिल, मराठी। जल्द ही इंडिया में आपको देखने को मिलेगा एप्पल का पहला रिटेल स्टोर। एप्पल के लिए इंडिया बहुत इंपॉर्टेंट मार्केट है। तो यही थी आईफोन की न्यूज़, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर देना और फिर मिलेंगे।